Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस video में हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण ड्राई फ्रूट्स बादाम के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों, आप अगर बादाम को भिगोकर खाते हो तो इसके क्या फ़ायदे हैं और ये कितना बेनिफिशियल है, तो आइए जानते हैं भीगे बादाम का सबसे, जो भीगा बादाम है उसको खाने का सबसे सही समय क्या होता है, भीगे बादाम हमें किस वक्त खाना चाहिए और कब नहीं खाना चाहिए, बादाम खाने का सही तरीका क्या है, एक दिन में कितने बादाम हमें खाने चाहिए, इसके साथ साथ रोजाना भीगे हुए बादाम खाने के क्या-क्या जबरदस्त फायदे होते हैं और अगर बादाम का अधिक मात्रा में सेवन किया जाए तो इससे हमारे शरीर को क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, ये भी बताएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको भीगे हुए बादाम के बारे में डिटेल में सारी जानकारी दूंगी इस video पर। इसके लिए video को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा और इसके पहले channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और video को लाइक कर लीजिए। दोस्तों, बादाम एक सुपर फ्रूट की श्रेणी में आता है और इसे ड्राई फ्रूट का बादशाह भी कहा जाता है। ये एक ऐसा ड्राई फ्रूट है जिसे आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। रोजाना भीगे बादाम का सेवन करना हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होता है क्योंकि बादाम में भरपूर विटामिन ई पाया जाता है और इसके साथ ही साथ इसमें zinc, calcium, potassium, magnesium, omega three vitamin आदि पाए जाते हैं और इन सभी पोषक तत्वों का फायदा हमें तभी मिलता है जब हम इसका सेवन सही वक्त पर और सही तरीके से करते हैं। और साथ-साथ बादाम में एंटीऑक्सीडेंट भी पाया जाता है जो हमें कई बीमारियों से छुटकारा दिलाता है। आइए हम बात करते हैं सबसे पहले भीगे बादाम को खाने का सबसे सही समय क्या है। यदि हमें भीगे हुए बादाम का सेवन करना चाहिए तो कब करना चाहिए जिससे हम इसका भरपूर लाभ उठा सकें। वैसे तो फ्रेंड्स, भीगे हुए बादाम सुबह, दोपहर, शाम के समय कभी भी आप खा सकते हैं, पर भीगे हुए बादाम का सेवन अगर आप सुबह के टाइम खाली पेट करते हैं तो इसके बहुत ही अद्भुत लाभ मिलते हैं। फ्रेंड्स, असल में जो बादाम है इसे खाने का सही समय इस बात पर निर्भर करता है कि आप उसे किस उद्देश्य से सेवन कर रहे हैं। अगर आप वजन घटाने के लिए इसका सेवन कर रहे हैं तो इसका सेवन सुबह नाश्ते के पहले करना चाहिए क्योंकि इसमें फाइबर की मात्रा भरपूर होती है और इसलिए इसका सेवन करने से भूख जल्दी नहीं लगती है, साथ ही एनर्जी भी बनी रहती है। यदि आप एथलीट हैं और जिम करते हैं तो इसका सेवन 30 मिनट पहले करना चाहिए जिससे कि भरपूर एनर्जी मिलती रहे। जिन लोगों को नींद की समस्या होती है, अच्छी नींद नहीं आती, उन्हें बादाम का सेवन रात में करना चाहिए। साथ ही इस बात का भी ध्यान दें कि लेट नाइट इसका सेवन ना करें तो अच्छा है क्योंकि इसमें मैग्नीशियम की मात्रा भरपूर होती है जो अच्छी नींद दिलाने में सहायक है।
ये तो हम, हमने बात की कि भीगे बादाम खाने का सही समय क्या है। आइए अब हम बात करते हैं कि भीगे बादाम खाने का सही तरीका क्या है। कुछ लोग कहते हैं कि बादाम बिना भिगोए खाना चाहिए, वहीं कुछ लोग कहते हैं कि बादाम को छिलके के साथ खाना चाहिए और कुछ लोग कहते हैं कि छिलके उतार कर खाना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि बादाम खाने का सबसे सही तरीका क्या है जिससे इसका पूरा लाभ मिल सके। दोस्तों, बादाम के छिलके में टैनिन नाम का एक एंजाइम पाया जाता है। इसके मौजूद पोषक तत्वों को शरीर में पूरी तरह से एब्जॉर्ब होने में रुकावट धारण करता है। साथ ही साथ बादाम खाने से भी बहुत सख्त होता है, जिससे हमारे पाचन तंत्र को और अधिक मेहनत करनी पड़ती है। इसलिए हमें बादाम को खाने का जो सबसे सही तरीका है वो इसे रात भर पानी में भिगोकर रख दें और फिर इसे सुबह इसका छिलका उतार कर खाली पेट सेवन करें, तो इससे आप इसका पूरा लाभ उठा पाएंगे। दरअसल जो सूखे बादाम की तासीर होती है वो गर्म होती है और आप अगर इसे बिना भिगोए और बिना छीले हुए खाते हैं तो इससे खून में पित्त की मात्रा बढ़ जाती है। इसलिए आप इसे छील कर ही खाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा और इसका फ़ायदा मिलेगा। फ्रेंड्स, वैसे तो बादाम खाना सभी को पसंद होता है और इसका फ़ायदा भी होता है, लेकिन अगर आप चाहें तो दूध में भिगोकर चार से पाँच छीले हुए बादाम और उसमें से एक या दो खजूर डालकर सेक बनाकर पी सकते हैं। इससे आपके शरीर में तुरंत एनर्जी मिलती है। भीगे बादाम का सेवन करने का एक और अच्छा तरीका है, इसे आप सुबह खाली पेट किशमिश और भीगे चने के साथ खाएं तो ये सेहत के लिए बहुत लाभदायक होता है। अब हम बात करते हैं कि दिन भर में कितने बादाम खाने चाहिए। दोस्तों, वैसे दिन भर में चार से पाँच बादाम खाना चाहिए, जो कि सही होगा, क्योंकि बादाम की तासीर गर्म होती है और ज़्यादा मात्रा में बादाम का सेवन अगर हम करते हैं, आठ दस खाते हैं, ठीक है, तो ये इसका मैक्सिमम क्वांटिटी है, आपको आठ दस से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। असल में बादाम खाने की जो सही क्वांटिटी है इस पर भी डिपेंड करती है कि आपके शरीर की तासीर गर्म है या ठंडी है, क्योंकि अगर आपकी जो फिजिकल है इसकी तासीर अगर गर्म है तो आपको कम खाना चाहिए और अगर ठंडी है तो फिर आप थोड़ा सा ज़्यादा खा सकते हैं। या आप जिम करते हैं तो आप पाँच से छः बादाम और एक से दो खजूर दूध में मिक्स करके सेक बनाकर पी सकते हैं। ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। बाकी दोस्तों, अगर आप बादाम को डेली डाइट में शामिल करने जा रहे हैं तो आप चार से पाँच बादाम से शुरुआत कर सकते हैं। चलिए अब मैं बताती हूँ कि रोज़ाना भीगे बादाम खाने के क्या-क्या ज़बरदस्त फ़ायदे होते हैं। फ्रेंड्स, भीगे हुए बादाम में विटामिन ई की मात्रा अच्छी होती है और विटामिन ई त्वचा की सेहत के लिए, उसको सेहतमंद रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है।
इसलिए अगर आप डेली भीगे हुए बादाम का सेवन करते हैं तो आपकी स्किन ग्लो करेगी। फ्रेंड्स, बादाम हमारे शरीर की पाचन शक्ति को बढ़ाने में भी बहुत मदद करता है। जी हाँ, बादाम में उच्च स्तर का फाइबर होता है जो पेट की पाचन क्रिया को ठीक रखने में बहुत ही मददगार होता है। साथ ही साथ अगर आप रोज भीगे हुए बादाम सेवन करते हैं तो कब्ज की समस्या भी सही हो जाती है। दोस्तों, ये बात तो आप जानती हैं कि बादाम खाने से दिमाग तेज होता है, पर अगर आप भीगे हुए बादाम का सेवन करते हैं तो आपका दिमाग बिल्कुल ही स्वस्थ रहेगा, क्योंकि भीगे हुए बादाम में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है और ओमेगा थ्री फैटी एसिड मस्तिष्क की ताकत बढ़ाने के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। दोस्तों, भीगे हुए बादाम का रोजाना सेवन करने से शरीर के जो टॉक्सिक पदार्थ होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं और ये बॉडी को डिटॉक्सीफाई भी करता है। रोजाना सुबह भीगे हुए बादाम को खाली पेट सेवन करने से शरीर की चर्बी भी कम करने में मदद मिलती है। इसके कारण ये बादाम में मोनोऑक्साइड मोनो अनसैचुरेटेड फैट मौजूद होता है, जिसकी वजह से जल्दी भूख नहीं लगती और शरीर में एनर्जी बनी रहती है। तो ये वेट लॉस करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। फ्रेंड्स, इसमें प्रोटीन, पोटेशियम और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि दिल को भी स्वस्थ रखने में बहुत लाभदायक होता है। साथ ही साथ इसमें ढेर सारा एंटीऑक्सीडेंट गुण भी पाया जाता है, जो हृदय संबंधी बीमारियों से छुटकारा दिलाता है। फ्रेंड, नियमित रूप से भीगे हुए बादाम का सेवन करने से हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। इसके साथ ही फ्रेंड्स, ये जो बादाम है इसमें ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड होता है, जो कि बालों को मुलायम और चमकदार बनाता है। इसके साथ ही साथ ये बालों की ग्रोथ भी बढ़ाता है और इसके साथ ही इसका नियमित सेवन करने से बालों के झड़ने की समस्या भी समाप्त हो जाती है। फ्रेंड्स, डायबिटीज़ कंट्रोल करने के लिए भी भीगा बादाम एक अच्छा खाद्य पदार्थ है। इसका कारण ये है कि बादाम में मैग्नीशियम पाया जाता है और ये स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक है। इसके साथ ही साथ ये डायबिटीज़ पेशेंट में ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है। दोस्तों, बादाम में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, और ये सभी पोषक तत्व हमारे शरीर की हड्डियों को मजबूत करने में लाभदायक होते हैं। और साथ ही अगर आप बादाम के साथ दूध का सेवन करते हैं तो ये शरीर में भरपूर कैल्शियम मिलता है और जो कि कैल्शियम हड्डियों को मजबूत रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है और आवश्यक होता है। ये तो हमने आपको बादाम खाने के फ़ायदे बताए, पर फ्रेंड्स, बादाम किसी भी चीज़ को अगर हम ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं तो फिर उसके नुकसान भी होते हैं। तो आइए जानते हैं कि अधिक मात्रा में बादाम खाने से क्या नुकसान होते हैं। फ्रेंड्स, बादाम में फाइबर की मात्रा अधिक होती है।
और अगर आप ज़्यादा मात्रा में बादाम सेवन करते हैं तो इससे हमारे शरीर में ज़रूरत से ज़्यादा फाइबर इकट्ठा हो जाता है, जिससे कि आपको पेट दर्द और अपच की समस्या शुरू हो जाती है। और इसके साथ ही जिन लोगों को किडनी में पथरी की समस्या है तो उन्हें बादाम का सेवन करने से नुकसान हो सकता है। इसका कारण ये है कि बादाम में ऑक्सीजेलेट की मात्रा अधिक होती है, जो कि पथरी की समस्या को बढ़ा सकती है। तो ऐसे लोगों को भी बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए।